क्या आपके पोर्टफोलियो में कमोडिटी का एक हिस्सा होना ज़रूरी है? हम लौटेंगे इस सवाल पर, लेकिन थोड़ी देर में। स्वागत है आप सभी का बी वेल्दी के इस नए वीडियो में, जहां पर हमारी कोशिश है सावधानी और समझदारी के साथ अमीर बनने की। देखिए, एक निवेशक के तौर पर ये बहुत ही ज़रूरी है आपके और मेरे लिए कि हम अपने देश की अर्थव्यवस्था में क्या चल रहा है इस पर नज़र रखें, बाकी देशों की इकॉनमी का क्या हाल चाल है इसका भी जायज़ा लेते रहें। इसलिए नहीं कि कोई खबर आए और हम तुरंत उस पर रिएक्ट करें और अपने पोर्टफोलियो में बदलाव करना शुरू कर दें, बल्कि इसलिए ताकि हमारी नज़र बनी रहे कमाई के मौके पर। क्या कोई सेक्टर है जो अभी ठीक कर रहा है या कोई ऐसी थीम है जो आने वाले वक्त में बड़े अच्छे से प्ले आउट करेगी, तो हमारे हाथ से कमाई का मौका निकल ना जाए, छूट ना जाए। इसलिए हमें अपने देश की अर्थव्यवस्था और बाकी देशों की इकॉनमी पर हमेशा नज़र बनाए रखनी चाहिए। आज हम बात करेंगे निवेश के एक ऐसे ही मौके की जो पैदा हुआ है दुनिया की जो मौजूदा आर्थिक हालात है उसकी वजह से, और जानेंगे कि इस मौके का फ़ायदा उठाने के लिए हम और आप कैसे निवेश कर सकते हैं। देखिए, अभी दुनिया के हालात क्या हैं, आखिर क्या है बाकी देशों की इकॉनमी और हमारी इकॉनमी का हाल। रूस से कच्चा तेल या फिर गैस नहीं मिल पा रहा है और इसलिए गैस पावर प्लांट बंद है, बिजली का उत्पादन नहीं हो पा रहा है, इसलिए फैक्ट्रियां बंद है, पर पाबंदी लगाने की बात कर रहे हैं। इन सब हालातों के बीच कच्चे तेल की कीमतों में उठापटक बनी रहेगी, ये बात, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है। दूसरी बात, चीन के क्या हाल चाल है, वहाँ पर आर्थिक कामकाज बढ़ेगा और वहाँ पर अर्थव्यवस्था में थोड़ा सा सुधार होगा, तो स्टील, एल्यूमिनियम जैसे तमाम तरह के मेटल की डिमांड बढ़ेगी। अब लौट कर आते हैं अपनी तरफ, हमारे देश में क्या हालात है। 2024 में आम चुनाव है, 2023 में सरकार तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स पे फोकस करेगी ताकि उनको आने वाले चुनाव में फ़ायदा हो। इन प्रोजेक्ट्स में सीमेंट, स्टील, एल्यूमिनियम जैसे तमाम तरह के मेटल्स की ज़रूरत होती है, उनकी डिमांड बढ़ेगी और कीमतें बढ़ेगी। अब इन तीनों हालातों का मतलब क्या है? इन तीनों हालातों का मतलब ये है कि steel, non ferrous metal, cement, कच्चा तेल जैसी Commodities से जुड़ी कंपनियों को फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि डेटा ये कहता है कि कमोडिटी प्राइस मूवमेंट का उनसे जुड़े स्टॉक पर मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है। मान लीजिए कि किसी कमोडिटी की प्राइस अगर 10% ऊपर जाती है तो वो कंपनियां जो उनके मैन्युफैक्चरिंग या उनके प्रोसेसिंग से जुड़ी हुई हैं, उनके स्टॉक की कीमतों में भी करीब करीब उतनी ही बढ़त देखने को मिलती है।
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रोडक्शन कॉस्ट तो सेम रहता है, लेकिन कीमतें बढ़ गई, तो इससे आपके रेवेन्यू की में बढ़ोतरी होती है। रेवेन्यू बढ़ेगा मतलब कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ता है और इसका इम्पैक्ट आपको दिखता है स्टॉक की कीमतों पर। अब हमने जो जायज़ा दिया आपको अपनी इकॉनमी का और बाकी इकॉनमी का, उसका फ़ायदा आप कैसे उठा सकते हैं, कमाई कैसे कर सकते हैं आप। देखिए, इसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं उन कमोडिटी में निवेश करके जिनका जिक्र हमने थोड़ी देर पहले किया है, जिसको हम नॉन एग्रो commodities कहते हैं। कैसे कर सकते हैं निवेश? विकल्प है आपके पास। पहला है कमोडिटी ट्रेडिंग करके, लेकिन ये आसान रास्ता नहीं है जितना कि हम आपको जानते हैं, जितनी आपकी आपसे हमारी बातचीत होती है <clears throat> उससे एक बात समझ में आती है कि आप लोगों को स्टॉक मार्केट की समझ है थोड़ी बहुत, लेकिन हमारा पाला कमोडिटी मार्केट से बहुत कम पड़ता है, तो वहाँ पर हमारी समझ थोड़ी सी लिमिटेड होती है। स्टॉक मार्केट में आप करंट मार्केट प्राइस पे स्टॉक खरीदते हैं और बेचते हैं। अमूमन हम लोग फ्यूचर रूट नहीं लेते हैं। उस रूट का मतलब है कि आपको किसी भी चीज़ का फ्यूचर प्राइस प्रेडिक्ट करना है और without full knowledge future bets can lead to massive losses. तो ये रास्ता अभी के लिए फ़िलहाल हमारे लिए नहीं है। <clears throat> तो दूसरा रास्ता क्या है? दूसरा रास्ता है कि आप स्टॉक मार्केट में कमोडिटी कंपनियों के स्टॉक खरीदें, लेकिन यहाँ भी मसला है। अब इस सेक्टर में भी आपको स्टील है, एल्यूमिनियम, मतलब तमाम तरह की commodities कंपनियां हैं। किन किन कंपनियों के स्टॉक लेंगे, सही कंपनी कैसे चुनेंगे, किस प्राइस पॉइंट पे आप एंट्री लेंगे, इस तरह के तमाम सवाल होते हैं जिसके जवाब एक आम निवेशक के पास नहीं होता है। तो अभी के लिए ये रास्ता भी यहीं पर छोड़ते हैं। तीसरा रास्ता है mutual Fund का। अब आप में से कई लोगों का निवेश होगा अलग-अलग फंड हाउसेस की large cap, mid cap, small cap, flexi cap, multi cap, तमाम तरह के कैप वाले फंड्स में। अब इन सब का थोड़ा बहुत निवेश हो सकता है कमोडिटी कंपनियों में। अगर आप उतने ही एक्सपोजर से खुश हैं तब तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप एक पुराने निवेशक हैं और इसी थीम में निवेश करना चाहते हैं या इस सेक्टर में ही निवेश करना चाहते हैं तो कुछ फंड हाउस की स्कीम्स आपके लिए अवेलेबल हैं। नाम ज़रा गौर से देख लीजिए। ICICI Pru commodities fund, SBI Magnum comma fund, commodities fund short form में लिखा है उन्होंने, DSP natural resources and new energy fund, Tata resources and energy fund. तो ये आपके सामने ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इन स्कीम्स में फंड मैनेजर मोटे तौर पर chemicals, metal and mining, material, energy जैसे सेक्टर के स्टॉक में निवेश करते हैं। आइए एक नज़र डालते हैं इन फंड्स की परफॉर्मेंस पर। ये रहा चार्ट आपके सामने।
जाने से पहले एक बात ज़रा गौर से सुन लीजिए, ये सेक्टोरल या थीमेटिक फंड हैं। अगर आप नए निवेशक हैं तो आपको इस कैटेगरी से दूर रहने की सलाह दी जा रही है। अगर आप पुराने निवेशक हैं और आपने अपने फाइनेंशियल लक्ष्य के हिसाब से कोर पोर्टफोलियो बनाया हुआ है तो थोड़ा या फिर जो एक्स्ट्रा पैसा है वो आप इनमें डाल सकते हैं। यहाँ पर कीवर्ड है थोड़ा या फिर एक्स्ट्रा पैसा। अपने कोर पोर्टफोलियो के निवेश से पैसा निकाल कर यहाँ डालना एकदम हम ये सलाह नहीं देंगे। फ़िलहाल के लिए इतना ही। अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके मुझे बताइए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके वो भी बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें और बी वेल्दी अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये सही वक्त है, अभी आप कर सकते हैं। अपना वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा इंस्टा लिंक वगैरह मिल जाएगा, तो अगर आप मुझे वहाँ फॉलो करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी भी होगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ अगर कोई सवाल हो तो आप वहाँ पर हमें मेल कर सकते हैं। आ, याद रखिए आप हैं मेरे यानी स्वाति के साथ और हम सब हैं बहुत ही सावधानी और समझदारी के साथ अमीर बनने के सफ़र पर। आप सभी को बहुत सारा प्यार और दुलार। Stay blessed, healthy and be wealthy.